नमस्कार मैं प्रहलात कुमार मेना एसोसेट प्रोफेसर प्रोटिकल साइंस ब्येसर गॉर्मेंट आर्ट्स पलिज अलवर पिसली क्लास में हमने प्लेटो के साम्याद सम्मंदी विचारों का अध्यन किया या उसके बारे में जाना प्लेटो आदर्स राजा की प्राप्ति के लिए परिवार संपत्ति के साम्यवाद की बात करता है और आदर्स राजा की प्राप्ति के लिए ही वो अपने सिक्षा प्लान देता है ऐसा नहीं है कि प्लेटो ने साम्याद सम्मंदी कोई मौलिक विचार दिये हैं लेकिन फिर भी उनमें कुछ नया प्लेटो ने जोड़ा है जैसे कि पिछले वीडियो में हमने देखा कि कुछ यूनान के नगर राज्यों में भूमी पर सामोहिक अधिकार की बात थी पत्तम संतान की प्राप्ति के लिए अपने पत्नी को दूसरे व्यक्ति के पास भेजने की परंपरा भी मिली है तो उस अंदर में कह सकते हैं कि कुछ हदिता के यूनान में या यूनान के नगर राज्यों में साम्याद समंदी विचार देखे जा सकते हैं या उस समय भी मुततकालिन समय भी कुछ ऐसे विचार थे जैसा कि प्लेटो ने परिवार के साम्यवाद के बारे में बताया है और सम्पति के साम्यवाद के बारे में बताया है आज हम इस एकलास में प्लेटो के साम्यवाद और आधुनिक साम्यवाद के संदर्व में चर्चा करेंगे कि आधुनिक साम्यवाद और प्लेटो के साम्यवाद में क्या अंतर है चुकि प्लेटो ने बहुत पहले अपने सामयवाद की बात रिपुब्लिक में बताई थी और आधुनिक सामयवाद बहुत बात की बात है जिसमें कई सारी चीजों में आज अंतर देखा जा सकता है तो जो अंतर बताया गया है पहला अंतर है उद्देश या लक्ष का अंतर जो प्लेटो के सामयवाद और आधुनिक सामयवाद में अंतर है वो पहला अंतर है उद्देश या लक्ष का अंतर प्लेटो के सामयवाद का लक्ष राजनितिक है प्लेटो सामयवाद की स्थापना या व्यवस्था की बात इसलिए करता है कि आदर्स राज की स्थापना हो सके और समाज में नियाई व्यवस्था इसलिए प्लेटो के सामयव का लक्ष राजनितिक है और वह विष्ष्ट प्रकार की आर्थिक योजना या सामयवाद के आधार पर राज में ब्रस्टाचार तथा लोब को समाप्त कर सु शुशासन इस्तापित करना चाहता है जबकि आद्वनिक सामयवाद का मुख्य लक्ष आर्थिक है और वह विशेष प्रकार की राजनिती व्यवस्था के आधार पर आर्थिक ऐसमानता को समाप्त करना चाता है जो पहला अंतर बताया गया है वो लक्ष का या उसका उद्धेशी का है इसके बारे हम बताया है प्लेटों के साम्मेवाद का लक्ष राजनितिक है और बो राजनितिके माद्ध्यम से सुसासन की या आधर्सराजी की बात करता है और उसके आधार पर सुसासन और नियाई की बात करता है आधुनिक साम्यवाद का मुख्य लक्ष आर्थिक है और वो आर्थिक ऐसा मानता को समाप्त या उसको ज्यादा उसमें अंतर नहीं रखने की बात आधुनिक साम्यवाद करता है दूसरा जो अंतर बताया गया है वर्गों के आधार पर भेद का अंतर आधुनिक सामयवाद और प्लेटो के सामयवाद का दूसरा अंतर वर्गों के आधार पर जो भेद का अंतर है वो है प्लेटो चुकि प्लेटो भी समाज की तीन वर्ग बताता है सासक, सैनिक और उत्पादक और आधुनिक साम्यवाद में ऐसा कोई साम्यवाद को लेकर ऐसा कोई अंतर नहीं माना गया है प्लेटो के साम्यवाद की व्यवस्था केवल आधर सासक के लिए ही थी जबकि आधुनिक साम्यवाद की व्यवस्था संपुन नागरिकों पर लागू की जाती है या होती है तो इसके बारे में बताया है कि प्लेटो का साम्यवाद जैसा कि नटाई एक विद्वान है उन्होंने कहा है कि प्लेटो का साम्यवाद अर्द साम्यवाद है लोग उनका मानना है कि प्लेटो का सामयवाद ही नहीं है या अर्द सामयवाद है क्योंकि यह केवल सासक वैस्यानिक वर्ग पर ही लागू करता है संपत्ति से सैनिक वर्ग को और सासक वर्ग को अलग करता है यह उन से वंचित करता है निजी परिवार से भी उनी को वंचित करता है इसलिए नटाई ने इसको अर्द साम्यवाद की संग्या दी है क्योंकि यह केवल सासक वर्ग पर ही लागू होता है जिसकी संख्या संपुन जन संख्या की बहुत कम है या कि आदी से भी बहुत कम है जब कि आधुनिक सामयवाद राज के सभी नागरिकों पर लागू होता है यह दूसरा अंतर जो आधुनिक सामयवाद और प्लेटो के सामयवाद में देखा गया है या बताया गया है वो इस प्रकार है कि यह आर्थ सामयवाद के रूप में ही इसको कई विद्वानों ने माना है जिसमें नटाई हैं और यह बात सही भी है कि राजी की जनसंख्या के बहुत कम भाग पर या बहुत कम संख्या पर इस व्यवस्ता को लागू किया गया है और आधुनिक साम्यवाद को संपूर्ण नागरिखों पर लागू किया जाता है। आधुनिक साम्यवाद राज के आर्थ कार्यों को राज के नियंत्रण LGTcoran करते हुए उत्पदन प्रिक्रिया को प्रभायूत करता है जैसा कि हम आज के सामिवादी現在 में देखते हैं कि आर्थिक्त संसाधनों पर संपूर्ण एन अधिकार राजी का होता है और वो राजी के नियंत्रनम不知道 हिっち कोटर पादन या विटरण काुरिये राजी के देंटन में रहकर ही करते हैं यह तीसरा अंतर आदिवनिक सामयवाद के सामयवाद में देखा गया है है जो था जो अंतर आद'वनिक आदेवनिक sprawd p ale equip लेट में वो है पारिवारिक सामयवाद के समंद झान यह हैressed इसके टाइटल से ही क्लियर हो रहा है कि प्लेटो का साम्यवाद संपत्ति और निजी परिवार के रूप में था, जबकि आद्वनिक साम्यवाद केवल संपत्ति के साम्यवाद के रूप में ही देखा जाता है. प्लेटो के साम्यवाद में संपत्ति की सामोहिक व्यवस्था के सासाथ इस्तियों के साम्यवाद की भी व्यवस्था करता है। उसमें आ सकती हैं और वो अपने लक्स से या अपने धर्म से या अपने कर्म से विश्थलित हो सकता है। इसलिए उसने संपत्ति और परिवार के साम्यवाद की बात किये। जबकि आधुनिक साम्यवाद इस्तियों के साम्यवाद की किसी भी प्रकायर की व्यवस्था की बात नहीं करता है। पांचमा जो अंतर है नगर राज्यों यहम अंतर राष्ट्रे तक अंतर। प्लेटो के समय में युनान में नगर राज थे और आज की तुलना में उनकी अगर देखा जाए तो जनसंख्या, भूभाग और व्योस्थाओं में बहुत बड़ा अंतर है। प्लेटो को अपने सामयवाद का प्रतिपादन केवल युनान के छोटे-छोटे राज्यों को द्रश्ट्री में रख कर किया था। जबकि आधुनिक सामयवाद एक ऐसी नमिन व्योस्था इस्तापित करना चाता है। जिसमें राष्ट्रे राजाओं के साथ सम्पून विश्व राजयों में मजदूरवर की आधारभूत एकता में विश्वास करता है। जबकि आधुनिक सामयवाद अंतर राष्ट्रे इस्तर पर जिसमें बहुत बड़े बड़े राष्ट्र हैं और उनके साथ आप से विदेश निती के राजने के और एक दूसरे की नीतियों से प्रभायत होने के। इवन यूएनों तक को प्रभायत करने के उसमें लक्षे होते हैं तो यह बहुत बड़े विस्तार के रूप में भी देखें तो यह बहुत बड़ा अंतर है वो छोट छोटे नगर राज्जियों के लिए था प्लेटो का सामयवाद और आधुनिक सामयवाद अंतर स्वारूप में आध्यात्मिक है क्योंकि उसने अभिभावक वर्ग को निजी संपत्ति से बंचित किया है वह निजी संपत्ति को करता भी परायान पालन में एक बादा मानता है जबकि आधुनिक सामयवाद पूनतयाब होतीक है और यह संपत्ति की अनिवारिता को स्विका करते हुए समान वित्रण पर बल देता है स्वारूप का अंतर इस रूप में है कि प्लेटो अभिभावक वर्ग को या सासक वर्ग को संपत्ति से या निजी संपत्ति से वंचित करता है क्योंकि उसका मानना था कि वह अगर निजी संपत्ति अभिभावक वर्ग या सासक व पाएगा जबकि आधुनिक, शाम्यवाद पूंटेया भहुतिक है और ये संप्तिक कीत की आप निवारिता को स्विकार करके उसके समान वित्रन पर 산 बल देता है जो कि राज जी के द्वारा किया जाएगा और अगला अंतर है विवारिकता का अंतर प्लेटो का साम्यवाद पूर्णते ऐ विवारिक है और इसलिए इसे कभी विवार में लागू नहीं किया गया किन्तु आधुनिक साम्यवाद के बारे में ऐसा नहीं कहा जा सकता क्योंकि आधुनिक साम्यवाद को अनेक देशों में लागू किया गया और काफी समय तक यह साम्यवादी व्योस्ता चली यह देपी अनेक राज्यों में आधुनिक साम्यवाद असफल भी रहा है किन्तु वर्तमान में भी अनेक राज्यों में इसका अस्तित्व पाया जाता है व्यवारिक्ता का अंतर में यह कहा जा सकता है कि प्लेटों के द्वारा दे गई साम्यवाद ही व्यवस्था जिसमें निजी परिवार और निजी संपत्ति की साम्यवाद की बात करता है वो कर पाया जब की आदुनिक समय में कई राष्ट्रों में यह सफल और रहा है और अभी भी अनिक राज्य में इसका अस्थित्व है और अंतिम जो अंतर प्लेटों के साम्यवाद और आधुनिक साम्यवाद में बताया जा सकता है वो यह साधन समंदी अंतर आध्वनिक साम्यवादी विचारधारा साम्यवादी समाज की स्थापना के लिए मजदूर वर्ग या सर्वहरा वर्ग द्वारा पूंजी पतियों को समाप करने वे सासन की सक्तियां प्राप करने के लिए हिंसा व्यक्रांति को आवशक मानता है आद्धुनिक साम्यवाद की जो विचार धारा है वो मजदूर वर्ग के लिए या सर्वहरा वर्ग जिसमें कोई जाती या कोई विशेश समुदाई वर्ग नहीं होगा वो सब पुझी वादियों के खिलाप हैं कि पुझी वादियों को समाप्त करके सासन की सक्तियां प्राप्त कर लें और उसके लिए हिंसा और क्रांति के आउशकता हो तो वो भी कर सकते हैं ऐसी अनिवारेता या बादेता उसमें नहीं है दोनों ही चीज़ें उसमें हो सकती है इंसा और क्रांति का इस्तेमाल भी हो सकता है और सामान ने समझगोल काम में लेकर भी आदुनिक सामयवाद या सरवारा वर्ग पुझी पत्यों में खिलाब अपना अंदोलन कर सकता है जबकि प्लेटो ने अपने सामयवाद को सापित करने के लिए कोई साधन नहीं बताया है प्लेटो के वल सिख्षा व्योस्ता कोई ही इसका साधन मानता है इसलिए साधन समंधी अंतर भी प्लेटो के सामयवाद और आदुनिक सामयवाद में बताया जा सकता है निसकर्स रूप में कह सकते हैं कि प्लेटो का सामयवाद आदोनिक सामयवाद से इतना भिन्न या अलग है कि टेलर के इस कतन को स्विकार करना पड़ता है कि Republic से समाजवाद और सामयवाद के संबन में बहुत कुछ कहे जाने के बावजूद ने तो इस गरंधि में समाजबात पाया जाता है और नहीं साम्मेवाद आज की इस इकलास में इतना ही और हमारे इकलास में प्लेटों के साम्मेवादी विचारों का यह टोपिक था यहीं समापत होता है अगले टोपिक में अगले इकलास में हम एक ने टोपिक पर बात करेंगे तब तक के लिए धन्यवाद घर में रहें सुरक्षित रहें धन्यवाद